हेलो और वेल्कम टू टीवी का पटाका वल्डर्स तो टीवी स्टार मोहित अबरोल ने भी अब यहां पर तुनीशा सुसाइट केस की उपर एक बड़ा बयान दिया है तुनीशा शर्मा केस में हर दिन कोई न कोई बड़े सिलेबरिटी का इंटर्वियू सामने आता रहता है तो वही अब अलिबाबा दास्ताने काबल में तुनीशा शर्मा के साथ को आक्टर यानि की मोहित अबरोल ने भी अपना एक बड़ा बयान सामने रखा है जिसने इस केस में एक नई रोश्टी डाली है वेल अपना एक इंटरिव्यू बता रहे थे यहां पे मोहित अबरोल और उसी इंटरिव्यू में तुनीशा शर्मा के केस से जुड़े कुछ सवाल किये गए तब यहां पे मोहित अबरोल ने ये कहा कि तुनीशा मेरे लिए एक बेटी की तरह थी तुनीशा और मेरा बांट काफी जादा अलग था मैं तुनीशा को बहुत ही जादा प्यार करत थी उनका बिहेवियर बहुत ही जादा अच्छा था वो कभी बत्तमीजी से बात नहीं करती थी कभी भी इतना सक्सेस्फुल और बड़ा करियर होने के पावजूद उनमें एरोगेंस नहीं था लेकिन दोस्तों मोहित अबरोल ने एक बड़ी बात बोली है मोहित अबरोल न लेकिन उन्होंने कभी भी परसनली जाने की कोशिश नहीं की तुनीशा से वो बहुत ही जादा प्यार करते थे लेकिन हमेशा ही एक बेटी के तौर पर उन्होंने तुनीशा को देखा उन्होंने कभी भी उनके परसनल लाइफ में दखल अंदाजी करने की कोशिश नहीं की और एडिश्टा बहुत ही जादा करीब था तभी लोगों के वीच में भी बाते हो रही थी लेकिन मोहित अबरोल इस पर अपना किसी भी तरीके का कोई भी बयान देने से बच रहे हैं आप क्या कहेंगे हमें अपने व्यूज कामेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें